हे अबरीवन, वल्कम बैक टो अगेन SR Editing Zone दोस्तों एक वीडियो का और भी ज़्यदा बहतर से बहतरीन बनाने के लिए एक नेक्स लेवल की प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग के रिक्वार्मेंट रहती है इसमें हमें देखिये most important color grading भी आनी चाहिए देख सकते हैं कि screen पर color grading की help से हमारी एक normal सी footage भी cinematic बन गई है चाहिए भई कितनी अच्छे shots हम लोग ले लें लेकिन color grading के बेना ये बिलकुल अधूरी है इसके बाद बारी है जो हम text use करते हैं उसके fonts भी decent हो ना कि आड़े ठेड़े खास दोर पर cinematic footage के लिए भई और वन अफ दी most important जो वीडियो का sound selection है वो सही होना चाहिए अब ये सभी चीज़े एक professional editor के लिए कोई भी मुश्किल वर्क नहीं है उसमें भी जो सबसे बड़ा application use किया जा रहा है वो CapCut और VN Video Editor है CapCut बहुत इंडिया में बैन होने की वज़़ा से असानी से इसका use हमें से बहुत से लोग जो है वो कर नहीं पाते है बचा VN Video Editor देगे इस बात में कोई शक नहीं है कि VN application जो है वो वर्ड का सबसे best mobile video editing application है तो आज हम इसकी ही बात करेंगे जियां दोस्तों आज मैं आपको VN Video का एक ऐसा feature बताने वाला हूं जिसके बाद आपके वीडियो editing और भी ज़्यादा आसान हो जाएगी खास तोरपर color grading जी हाँ मैं बात कर रहा हूं दोस्तों VN QR codes की जिसको आप जस्कान करके color grading कर सकते हैं इनका यूज़ करके fonts टाउनलोड करने के साथ साथ printing template भी टाउनलोड कर सकते हैं ये QR codes विज़े तो भई इतनी आसानी से internet पर अविलेबल नहीं है लेकिन don't worry मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इनको पा सकते हैं इसके साथ ही कैसे better तरीके से इनका यूज़ करना है ये सबी चीज़े दोस्तों वीडियो के अंदर है तो वीडियो को जरा भी skip नहीं करना है और हां ऐसी ही information के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करकर bell icon सो रूप प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो आप से बसना हो दोस्तों एक बात और देखे इस वीडियो को बनाने में मुझे लगबग 10 दिनों से ज़्यादा का समय भी लग गया है सो प्लीज लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करना धवा का लाइक करना ठीक है हमारा टार्गेट है 5000 लाइक का देखे आ भई पूरा होता है या नहीं होता है अभी दोस्तों जैसे कि यहां मैंने VN एप्लिकेशन को ओपन कर लिया है यहां पे आपको cut वाले option पा क्लिक करना है देन अभी सबसे ओपर corner में three dots पा क्लिक करना होगा यहां पे आपको first option ही scan का मिल जाएगा उसको जब आप click करेंगे तो आपके mobile की gallery ओपन हो जाएगी और जो QR codes आपके phone में होंगे वो show हो जाएगे ना उसको क्लिक करते हुए आपको डाउनलोड कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ क्लिक किया, यह एक Music Pack का QR है, सो डाउनलोड कर लेते हैं, और इस तरह से डाउनलोड हो जाने के बाद, इस फोल्डर का आप अपने हिसाब से नाम रख सकते हैं, जैसे मैंने SR Editing Music Pack रखा है, इस तरह से फिल्टर्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड हो जाने के बाद, इंपोर्ट, दैन फोल्डर का नाम रखना है, और बस आगए फिल्टर्स आपके, मैं आपको Music Park, फिल्टर्स और टैम्पलेट के साथ साथ कुछ अच्छे फॉन्ट्स भी प्रोवाइड करा दूँगा, कैसे डाउनलोड करना है, वो आगे देखेगा, अभी देख सकते हैं, हमारे फिल्टर एड हो चुके हैं, दोस्तों, आप प्रीसेट्स या लर्ट्स का यूज़ भी कर सकते हैं, वीडियो डिस्क्रिप्शन है मिल जाएगी, कैसे यूज़ करना है, अभी बात कर लेते हैं, QR कोड्स की, यहां में कैसे मिलेंगे, इसके लिए आपको Google करना है, Chrome ब्राउजर से, पहली ही साइट आपको हमारी मिल जाएगी, उसपर क्लिक करते हुए साइट ओपन कर लेनी है, यहां पे आपको त्री डॉट्स दिखेंगे, उसपर क्लिक करना है, और सर्च बाक्स शूब हो जाने पर आपको सिंप्ली वी एन कोड टाइप कर लेना होगा, और पोस्ट पर जाके आप क्यो वार को सेफ कर लेना, कितना सिंपल है ना, विसे इससी भी कई ज़्यादा सिंपल है दोस्तों वीडियो को लाइक करना था, प्लीज यार कर दो, मतलब नहीं नहीं नौलिज दिये है या, लाइक तो बनता ही है, मैं आपको मिलता हूँ, नेक्स वीडियो में अपना बहुत ख्यार रखना, बाई बाई, चेक केर,